दीरे दीरे खंधर में तब्दील होने की तरफ बढ़ रहा ये मकान अपने साथ साथ इसके भीतर रहने वालों की भी बदहाली बया कर रहा है 36 गड में बलरामपुर जिले के बेलकुर्ता गाउं के इस घर में प्रमला भाई अपने दो दिव्यांग बच्चों के साथ रहती है पती की मौत हो चुकी है लहाजा घर में कमाने वाला कोई नहीं ऐसे में इस परिवार का गुजर बसर विद्वा पेंशन से होता है लेकिन चै महीने से वो भी बंध है मुश्किले यहीं तक सीमित नहीं है प्रमिला की दिव्यांग बेटे का नाम भी राशन कार्ड से कट गया है अब पूरा परिवार हर महीने मा के राशन कार्ड पर मिलने वाले 35 किलो चावल से अपना काम चला रहा है जो ममी के कार्ड में मेरा भी नाम अलगे से जूड़ा था लेकिन मेरा कट गया राशन कार्ड सर नहीं तो 35 किलो चावल मेरे को भी मिल रहा था 35 किलो चावल नहीं मिलता है जब राशन कार्ड कटा है तब 35 किलो चावल नहीं मिलता है कहने को दो पीम आवास योजना से लेकर गरीबों की मदद के लिए तमाम सरकारी योजनाएं लागू है लेकिन इस परिवार तक ऐसा कोई लाब नहीं पहुँच पाया है इस बारे में जब अधिकारियों से पूछा गया तो वे फिर से जल्द मदद दिलाने का भरूसा ही देते नजर आए जो भी उनको दिक्कत हो रही है और किस तरह से उनको मदद कर सकते हैं अधिकारियों के आश्वासन के बीच सवाल बने हुए है कि आखिर ऐसे जरूरत मन परिवारों तक सरकारी योजनाओ का लाब समय पर क्यों नहीं पहुँचता है इसमें देरी के लिए जिम्मेदार लोगों पर कोई कारवाई क्यों नहीं होती है ताकि ऐसी लापरवाही पर लगाम लगाई जा सके वीरर पोर्ड सुराज एक्सप्रेस